So well guys, this is lalmohan from Bihar. I'm back again front of you with a new video. So today I'm going to tell you about about English spoken uh, class day nineteen. So आज हमारे इंग्लिश स्पोकन की क्लास डे नाइनटीन है और आज जो नाइनटीन डे में हम जो सीखने वाले गाइज बहुत ही इंटरेस्टिंग है, कुछ हम अलग और एडवांस लेवल तक पहुंच रहे हैं, ठीक है। तो इसके साथ साथ आपको क्या करनी है, हमारे साथ साथ बोलते हुए चलनी है और हमारे साथ पढ़ते हुए चलनी है, ठीक है। जो चीज़ आपको इंपॉर्टेंट लगे, जो आपको जाननी चाहिए, इसमें तो ऐसा हो ही नहीं सकता जो हमारे साढ़े दिन की क्लास है इसमें हर एक क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइज, हर एक क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सो ऐसा ना करें कि स्किप कर दें और वीडियो को शॉर्टकट में पार करके आप निकल जाएं। सो, मैंने पिछले वीडियो में आपको पहले बता चुका हूं हैज और हैव के बारे में, don't have, okay, इसके बारे में पहले मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, ठीक है। सो, आज हम इसमें Still के ऊपर बात करूंगा, ठीक है। Still जैसे कि अभी तक, क्या होता है Still मतलब अभी तक। सो, अभी तक हम लोग, जैसे कि हम लोग बोलते हैं कि अभी तक उसके पास मेरे फ़ोटो होगा, मेरा फ़ोटो होगा, अभी तक वो, अभी तक उसने आ, पैसे रखी होगी, अभी तक उसने खाना नहीं खाया होगा, अभी तक उसकी साइकिल मेरे पास है। मतलब ऐसे चीज़ें हम लोग डेली लाइफ में यूज करते हैं, ठीक है ना। <clears throat> तो इसके साथ हम लोग Still लगाएंगे, still have. हम लोग क्या करेंगे, अभी भी मतलब अभी भी है, तो अभी भी है तो किसके पास है, मेरे पास ही होगा या किसी और के पास होगा, है ना। तो इसके साथ लगाएंगे I still have, या मेरे पास अभी भी है, कोई भी चीज़, कोई भी थिंग अभी भी मेरे पास है, ठीक ना। अभी भी मेरे पास तुम्हारा फोटो है, I have I still have your pic, अभी भी तुम्हारा फोटो मेरे पास है, I still have your pic. So ऐसे सेंटेंस हम लोग आज बनाएंगे और सीखेंगे बेसिक टू एडवांस लेवल तक। सो, चलिए एक एक एग्जांपल के थ्रू से हम लोग जान लेते हैं। She still has my pen, अभी भी मेरा कलम उसके पास है, हाँ ठीक है। तो इसमें सिंपली आपको क्या करना है, I we you they he she it any नाम के साथ आपको Still का यूज करना है, ठीक है। और उसके साथ आपको हैज का, हैव का यूज करते हुए बना देनी है। जैसे तुम्हारे पास अभी भी तुम्हारे पास मेरा फोटो है, अभी भी तुम्हारे पास मेरा फोटो है, you still have my pic, you still have my pic, अभी भी तुम्हारे पास मेरा फोटो है। या हम लोग ये बोल सकते हैं अभी भी हमारे पास तुम्हारा फोटो है, We still have your pic, अभी भी तुम्हारा फोटो मेरे पास है या हम लोग के पास है, ठीक है। अब रही ऐसी चीज़ें आपको समझ में आ गई गाइज कि Still का मतलब अभी भी हमारे पास कोई भी चीज़ें है, उसके साथ हैव जोड़ेंगे ताकि ये पता होनी चाहिए कि हमारे पास कोई भी चीज़, कोई भी थिंग अभी भी है, ठीक है। अभी भी हमारे पास पेन है, आई बोल सकते हैं कि I I still have pen, अभी भी मेरे पास पेन है। I still have pen, मेरे पास अभी भी पेन है, है ना। अभी भी मेरे पास गाड़ियां हैं, आई क्या अभी भी, अभी भी मेरे पास गाड़ियां हैं। I still have many cars, मेरे पास अभी भी बहुत सारी कारें हैं, गाड़ियां हैं, ठीक है। सो अब ऐसी बात रही। अब चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में हम लोग ऐसे भी बोलते हैं कि मेरे पास पहले से है, हुँ? हम लोग ये भी बोलते हैं मेरे पास पहले से कोई भी चीज़, कोई भी थिंग है। नहीं अभी क्या पढ़ा, अभी भी है, ठीक है ना। हमने अभी ये पढ़ा कि अभी भी हमारे पास है वो चीज़ें, कोई भी थिंग, कोई भी चीज़, ठीक है। और अब हम क्या जान रहे हैं कि पहले से हमारे पास कोई भी चीज़ है, ठीक है, इसके साथ हम लोग ऑलरेडी लगाएंगे, ठीक है। पहले से कोई भी चीज़ आपके पास है और आपको बतानी है कि पहले से ये हमारे पास है, पहले से मुझे पता है, I already know, पहले से मुझे वो पता है, हम्म पहले से आ, मुझे ज्ञान है, I already have knowledge, पहले से मुझे ज्ञान है, I already have knowledge. So already के साथ आपको ऑलरेडी का मतलब होता है कि पहले से कोई भी चीज़ आपके पास है, ठीक है। हम लोग बोल सकते हैं I already have your phone number, I already have your phone number, पहले से तुम्हारा नंबर मेरे पास है। कि हम लोग बोल सकते हैं कि हमारे पास पहले से डिग्री है, है ना। हम लोग इसे बता सकते हैं पहले हमारे पास पहले से डिग्री है, तो कैसे बोलेंगे इसको, जैसे बोल सकते हैं I already have a degree, पहले से हमारे पास डिग्री है। अब ये बोलेंगे कि उसके पास पहले से डिग्री है, है ना, he already has a degree, उसके पास एक पहले से डिग्री है। हुँ? लड़की रहे तो सी यूज कीजिए, she has a she already has a degree, उसके पास पहले से एक डिग्री है। कोई लड़का के लिए तो क्या बोलेंगे, he he already has a degree, उसके पास पहले से डिग्री है। हुँ? समझ में आ गया है? ओके। कोई भी दिक्कत आ रही है आपको समझने में तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, ताकि यहाँ उस चीज़ों को मैं और बेहतर तरीके से आपको बता पाऊँ। ओके। एक चीज़ और मैं यहाँ पे बताऊँ कि जैसे कि हमने Still अभी यूज किया, कुछ मिनट आगे पहले इस वीडियो में बताया हूँ, still I we you they it she any name के साथ आपको सिर्फ Still यूज कर देना, उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं आएगी। आपके पास पहले से कपड़े हैं, बहुत सारे कपड़े हैं, तो बोलेंगे you already have many clothes. आपके पास पहले से बहुत सारे कपड़े हैं, you already have a many clothes. आपके पास आ, आपके पास पहले से एक बड़ा टीवी है, you already have a big T V. वो के पास पहले से एक बड़ा टीवी है, we already have a big T V. अब थोड़ा हम लोग इसमें कुछ आ, दूसरे स्टेप पे हम लोग चलते हैं। अब ये चीज़ कोई भी थिंग हमारे पास नहीं है तो हम लोग कैसे बोलते हैं कि अभी तक हमारे पास कुछ नहीं है, अभी तक हमारे पास आ, कलमें नहीं है, अभी तक हमारे पास गाड़ियाँ नहीं हुई है, अभी तक हमारी शादी नहीं हुई है, है ना, ऐसी चीज़ें बोलते हैं ना। अभी तक हमारे कोई बॉयफ्रेंड नहीं है, अभी तक हमारे कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, तो ऐसे चीज़ें हम लोग बोलते चलते हैं, ठीक है। तो इसको कैसे बनाएंगे, तो चलिए इसको भी जान लेते हैं। I don't have it yet, अभी तक नहीं है का मतलब हम लोग क्या इंग्लिश में लिखेंगे, I don't have it yet. Okay, अभी तक कोई भी चीज़ आपके पास नहीं है, मतलब अभी तक नहीं हुआ है, मतलब कुछ दिन से पहले, बच्चे से अभी तक आपके पास कोई भी चीज़ नहीं है, ठीक ना। आप जो चीज़ आप खरीदना चाहते हो, जो चीज़ आप रखना चाहते हो, वो चीज़ आपके पास अभी तक नहीं है। आप चाहते हो एक मोबाइल, एक स्मार्ट मोबाइल खरीदना चाहते हो, अब ऐसे बोल अभी तक हमारे पास स्मार्ट मोबाइल नहीं है, है ना, ऐसे बोलते हैं ना। सो वहाँ पे आपको यूज क्या करना है, I don't have it yet. समझ में आ रहा है? जैसे बोलेंगे अभी तक अभी तक हमारे पास उसका फोटो नहीं है, I I don't have that pic yet, उस अभी तक हमारे पास मोबाइल नहीं है, I don't have a mobile yet, अभी तक हमारे पास एक मोबाइल नहीं है। मेरे पास अब बोलो अभी तक मेरे पास जॉब नहीं है, I don't have a job yet, अभी तक हमारे पास कोई नौकरियां नहीं है, कोई जॉब नहीं है, उस नौकरी नहीं है उसके पास अभी तक, अभी उसके पास अभी तक कोई नौकरी नहीं है। He doesn't have या डज not को यूज कर सकते क्योंकि हम आ, कोई पर्सन के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है ना। ही सी it any के नाम के साथ आपको हैज का यूज करना है। So he doesn't have any job yet, अभी तक उसके पास कोई दोस्त नहीं है, कोई फ्रेंड नहीं है। She doesn't have any friends yet, उसके पास अभी तक कोई फ्रेंड नहीं है, कोई दोस्त नहीं है। You don't have a solution yet, अभी तक तुम्हारे पास कोई सोल्यूशन नहीं है। You don't have a solution yet, अभी तक आपके पास कोई सोल्यूशन नहीं है। I hope guys आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। सो, आज हम क्लास यहीं स्टॉप करेंगे और I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी कि मेरे पास अभी भी है कोई भी चीज़ तो Still यूज किए, still still has के हैव के साथ यूज किए, ठीक है। और जैसे कि हमको पहना पहले से कोई भी चीज़ है तो मैंने आपको क्या बताया, ऑलरेडी, ठीक ना। मेरे पास पहले से कोई भी चीज़ है तो ऑलरेडी उसके साथ यूज करके हमने बनाया। उसके बाद मेरे पास नहीं है, मेरे पास अभी भी नहीं है, ठीक ना, I don't have it it use किए उसके साथ। हाँ, मेरे पास अभी भी नहीं है कोई भी चीज़, पास्ट से चीज़ें, पास्ट से अभी प्रेजेंट में अभी कोई भी चीज़ें आपके पास नहीं है, हाँ, तो आपने क्या कहा, I don't have it yet, उसके साथ आपने यूज किया। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको समझ में आया होगा, ठीक। सो ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस लाल बटन नीचे दबा करके सब्सक्राइब कर लो, ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो आपको सबसे पहले टाइम पे मिले। सो सो फिर अगले वीडियो में मिलता हूँ आपसे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।